गर्मियों के आते ही देशी फ्रिज यानि मिट्टी के घड़े सुराही के जिमान को जादा ही बढ़ जाती है। राची रामगर मुखे पत पर देशी फ्रिज के अनेकों दुकाने खुल गई। राची में भी दिनों दिन गर्मी में बढ़ोतरी हो रही है। लोग गर्मी से बचने के लिए मिट्टी के घड़े सुराही खरीद रही है। फ्रीज या कूलर की बिकरी में बढ़ोतरी आई या नाई लेकिन मित्टी से बने बर्तनों की बिकरी में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। बता दें कि राजधानी में सुरे की तपिश में आम लोगों का जीना मुहाल कर रखा है। गर्मी के गाड़े का एसा है कि घर में महेंगे फ्रीज के रहते हुए लोग गड़े खरीद रहे है। राची में गर्मी के मौसम में रोजारा तीन सो घड़े की बिक्री होती है। वही मिट्टी के बरतन देचने वाली शुनिदा देवी से सुनिए कैसे करती हैं वो गुजरबसर और कैसा है मिट्टी के बरतनों का वैपार मांग तो ठीक ही है आ रहे हैं बस रेट महगाई की वज़ा बढने की वज़ा से आ रहे हैं पूछ पूछ के जा रहे हैं थोड़ा बहुत बिक्री हो रहा है लेकिन ठीक ठाकी है पांसो से लेकर के घड़ा तक का रेट का है घड़ा है सुराही है गमला भी है मारे पास और जूमर है घंटी है बहुत कुछ माटी का आइटम है कप अगेरा है बोतल है मग है है कोरोना के चलते अगले साल सु बेच नहीं सvoorbeeld के थे लेकिन इस लिए लेकिनuster के डर की वज़ा से मतलब बहुत कुछ मन्दी मतलब नज़र आ रहा है पांड़ा आटा है क्या है एपने से नहीं बनाते हैं बस माल को मग आते हैं दूर जाधाता तर और यह सब्राइब है लेकर 500 तक है लक्षमी कुमारी यह मिटी का बोटल देख रहे हैं पसंद आ जागा तो लेकिंगे कि अपना बोड़ी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा थोड़ा बहुत हानी का रख है यह तो हम लोग रास्ते चलते रूख गए देखे तो अच्छा लगा अभी खेरते नहीं है देख रहे हैं बोटल अच्छा लगेगा खरीद लेंगे अब उच्छा सिम्डेगा से हैं राजर कुमर